සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
मैं इनवाइट कर रहा हूँ सुधीर राज सर को। सुधीर राज सर जी आए और पर और विस्तार से अपनी बात रखें।
जी जुड़ेंगे जीतेंगे, पर जुड़ेंगे कैसे? ये फोटो सब आप देख रहे होंगे ध्यान से, इसको देखिए कि ये मधुमक्खियों का जो एक छत्ता पीले रंग में है, मधुमक्खी है और इन्होंने अपना घर जोड़ा हुआ है। और कैसे जुड़ता है, एक दूसरे से कैसे जुड़ते हैं, वो साइड में काला और सफेद दिया हुआ है। अगर आप इस नेट को समझ जाते हैं, जाल को समझ जाते हैं, तो फिर कोई शब्द कहने की जरूरत नहीं है। ये जो फोटो है और ये जो मधुमक्खियों का जो छत्ता है और जो मधुमक्खी जुड़ के रहती हैं और आपस में जुड़ जाती हैं, बस ऐसे ही हम जुड़ेंगे और हम ऐसे ही जुड़े हुए हैं। ऐसे नहीं जुड़ना है कि एक व्यक्ति से दस हजार व्यक्ति जुड़ने हैं, ऐसे जुड़ना है कि एक एक से दो दो जुड़े हुए हैं। आप ध्यान से देखो कि हर जो जुड़े हुए जो कोना है, जो सेंटर है, उसमें तीन तिलियां हैं, एक खुद है और दो से और जुड़ा हुआ है। ये प्राकृतिक सिद्धांत है जुड़ने का। और ये नेट इतना मजबूत होता है, ये जाल इतना मजबूत होता है कि इसमें दसियों किलो शहद और दस मीटर बीस मीटर ऊपर पेड़ पे टिका रहता है। ये जो जुड़ने और जोड़ने की जो सारी कवायद है, ये सब प्रकृति ने हमको दी हुई है। और जो हमने प्रकृति की बात नहीं मानी, उस पे हमारा नुकसान हो गया। जब हम सारे के सारे एक व्यक्ति के पीछे हो गए, एक को नेता मान लिया और सारे उससे जुड़ गए, भाई एक व्यक्ति से कैसे जुड़ जाएंगे? इस जाल को अगर आप दोबारा देखेंगे ध्यान से और पाएंगे कि एक सारे की सारी ये तिलियां एक तिली से कैसे जुड़ जाएंगी? कोई नियम है? कोई नियम नहीं है। अगर वो तिली से जुड़ेंगी तो सिर्फ जुड़ने का नाटक होगा, वो जुड़ नहीं सकती कभी भी। इस जाल को हमेशा ध्यान रखना और इस जाल को हमेशा मधुमक्खी के छत्ते को ध्यान रखना कि हमको ऐसे जुड़ना है और पड़ोस की तिली से जुड़ना है, दूर से नहीं जुड़ना है। इसमें कोई भी तिली किसी दूसरी तिली से दूर वाली से नहीं जुड़ी हुई है। जो तिली जुड़ी हुई है वो अपने पड़ोस वाले से जुड़ी हुई है। इसलिए पड़ोस बहुत इंपॉर्टेंट है। पड़ोस जुड़ने के लिए हमारी शक्ति है। अगर हम मुंबई से जुड़ गए, पुणे से जुड़ गए, हम अगर भोपाल से जुड़ गए, हम अगर लखनऊ से जुड़ गए और पड़ोस से नहीं जुड़े, अपने घर से नहीं जुड़े, अपने परिवार से नहीं जुड़े, अपने मोहल्ले से नहीं जुड़े, तो कोई भी पीट कर चला जाएगा। जो तिली दूर है वो तिली आपको बचाने नहीं आ सकती, क्योंकि अगर आपका नेट बंद हो गया, इंटरनेट जिससे हम बात कर रहे हैं, तो मैं 326 325 लोगों को अपनी बात नहीं कर सकता और वो सुन नहीं सकते। और ये नाम के 326 325 हैं, हर एक व्यक्ति अपने साथ 2 3 4 लोगों को लेके बैठा हुआ है, तो 1200 1300 लोगों से मैं बात नहीं कर सकता। अगर इंटरनेट चला गया, बंद हो गया या किसी ने बंद कर दिया, तो फिर बात करने के लिए मैं अपने पड़ोसी के पास जाऊंगा तुरंत। जो मेरे सीधे हाथ पे पड़ोसी एक है, जो मेरे उल्टे हाथ पे है और जिसको मैं पहले से मिल रहा हूं और बात कर रहा हूं और जिसको मैंने कंसेप्ट पहले बता रखा है कि अगर घर की बिजली चली जाए और नेट चल चला जाए तो जुड़ेंगे कैसे हम। तो हमें हर हालत में अपने पड़ोस की तिली को जोड़ के रखना है। इसलिए यहां जब हम जुड़ने जुड़ाने का कहते हैं तो ये दूर से जुड़ना जुड़ाना है, ये भी हमें करना है, क्योंकि हमें बहुत सारी जगह काम शुरू करना है और अपने पड़ोस में सबसे पहले करना है, अपने रिश्तेदारों में सबसे पहले करना है। हम लंदन से जुड़े हुए हैं, हम न्यूयॉर्क से जुड़े हुए हैं, हम सारी स्टेटों में जो बड़ी बड़ी स्टेट है उसमें जुड़ चुके हैं। यहाँ सब लोग आते हैं और हर संडे को आपको पता चल जाता है, मगर हम पड़ोस में कितने जुड़े हुए हैं ये हम जानते हैं, इसकी बात नहीं होती। और हम फेल हो जाएंगे अगर हमारा टेलीफोन बंद हो जाए, और टेलीफोन बंद हो जाते हैं आजकल, जैसे ही कोई इमरजेंसी आती है नेट बंद हो जाते हैं और टेलीफोन बंद हो जाते हैं। अभी कोविड में आपने देखा कि इमरजेंसी आई तो सड़कें बंद हो गई, तो बस बंद हो गई, तो जहाज बंद हो गए, तो आने जाने के लिए साइकिल भी बंद हो गई। ऐसी स्थिति में जो पास की तिली है उससे खाना मिलेगा आपको, उससे दवाई मिलेगी, उससे सहायता मिलेगी। अगर जो व्यक्ति हवा हवाई प्लान बनाते हैं और एक व्यक्ति से सारे जुड़ते हैं या दूर वाले से जुड़ने को जुड़ना कहते हैं, वो मुगालते में हैं, मारे जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, बचेंगे नहीं। बचते वही हैं जो मधुमक्खियों से सीखते हैं, क्योंकि मधुमक्खी बहुत सामाजिक प्राणी है, सामाजिक जीव है। मधुमक्खियों को कभी आपने अकेले घूमते हुए छत्ता बनाते हुए नहीं देखा होगा। मधुमक्खियां सारी मिलकर छत्ता बनाती हैं, इसका मतलब घर जो बनाती हैं, संघ जो बनाती हैं, सारी मिलकर बनाती हैं, और वो अपने बच्चों के लिए सब बराबर खाना इकट्ठा करती हैं। और अगर कोई उनके छत्ते में ढला मार दे तो सारी मिलकर चुपटती हैं, सारा काम छोड़ के पहले उसको देखती हैं कि वो है कौन व्यक्ति है। और जिसके पीछे मधुमक्खी पड़ जाए फिर उसे तालाब में कूदना पड़ता है, और तालाब में कूदने के बाद भी उसके सर पर मंडराती रहती है, जाती नहीं है वहां से। और जब ज्यादा मधुमक्खी काट काट लेती है तो आदमी मर भी जाता है, गारंटी इस बात की।
इसलिए उनका जो घर बनाने का तरीका है, जो संघ का तरीका है, यही संघ का तरीका हमको सीखना है और इस पे हमें तेजी से काम करना है, क्योंकि हमारे घर का शहद सारा का सारा जा चुका है। हमारे पास शहद नहीं है, हमारे बच्चे भूखे मर जाएंगे जो इन घरों में रहते हैं, क्योंकि हमारे शहद के आने के रास्ते बंद हैं। जहां से हम शहद इकट्ठा करते थे वो सारी सारी खेती खत्म कर दी है। अब वो फैक्ट्रियां नहीं है, अब वो नौकरियां नहीं है, अब वो पब्लिक सेक्टर नहीं है, और हमारे पास इन फूल और खेतियों के अलावा कोई और जगह है नहीं जहां से हम रस ले सकें। तो बच्चे, हम तो मरेंगे मरेंगे, साथ में बच्चे वहीं घोंसले में सड़के मर जाएंगे, कोई काम नहीं होगा। इसलिए संघ को हर तरह से बनाना है। यानी कि आप जो लगातार जुड़ रहे हैं महाराष्ट्र से, गुजरात से, जो मध्य प्रदेश से, उत्तर प्रदेश से, दिल्ली से, चंडीगढ़ से, हरियाणा से, पंजाब से, ये ठीक है, हमको दो तरह से जुड़ना है, मगर घर के आसपास सबसे पहले जुड़ना है। और इस जुड़ने में कोई पैसा खर्च नहीं होता। पड़ोस में जाने में कौन सा किराया देना है, पड़ोस में जाने पे कौन सा आपने रिक्शा करना है, अरे उसके घर चले जाओ जो आपका पड़ोसी है, पूछ लो कौन है भाई समण यहाँ पर, जाके चाय पी लो, एक चाय अपने यहाँ पिला दो, भाई रोज चाय पीते हो, कभी एक उसको पिला दो, कभी अपनी पी लो, बात वही पड़ेगी। एक पिलाओगे एक पी के आओगे तो आपके चाय का खर्चा भी नहीं है, भाई एक पी के आए एक पिला दी तो दोनों बराबर हो गई, तो कहाँ खर्चा है इसमें? भाईचारा बढ़ गया, फोकट में भाईचारा बढ़ा और फोकट में सुरक्षा बढ़ी। जब भी इमरजेंसी आएगी, अगर आपकी तैयारी मधुमक्खी के छत्ते की तरह है तो, तो आप बच जाओगे, और अगर आपकी तैयारी मधुमक्खी की छत्ते की तरह नहीं है और नेताओं की तरह है तो मारे जाओगे। तो नेताओं की तैयारी कैसे होती है उसको देखो। ये जो जितने संगठन हैं <clears throat> ये बनते कैसे हैं? ये मधुमक्खियों की तरह नहीं बनते, ये मधुमक्खियों की छत्ते की तरह नहीं बनते। ये कौन सी स्टाइल लाए हैं वो आज तक हमें नहीं पता चला। क्या करेंगे, दो तीन आदमी इकट्ठे होंगे। पहले एक आदमी मन में प्लान बनाएगा कि मैं अब संगठन बनाऊंगा, नाम लेगा महापुरुषों का, बाबा साहब का, बुद्ध का, पेरियार साहब का, ज्योतिबा फुले का, साहू महाराज का, सबका। और जब संगठन बनाने बैठेगा तो संगठन में सबसे पहले ऊपर लिखेगा प्रधान, और फिर अपना नाम लिखेगा सबसे पहले, कभी कोई गलती से दूसरे नंबर पर ना लिख दे। फिर अपना जो एक टट्टू उसने पाला है फिर उसका नाम लिखेगा जनरल सेक्रेटरी। अब संगठन बन रहा है घर के अंदर, ड्राइंग रूम के अंदर चाय पी रहे हैं, दारू पी रहे हैं, संगठन बना रहे हैं, वो आपके कल्याण के लिए संगठन बना रहे हैं। फिर ढूंढेंगे भाई इसका कैशियर कौन रखें, तो ऐसे को ढूंढेंगे कैशियर जो कभी उनको कैश लेने देने के लिए मना ही ना करे, या कभी जिसके पास जिंदगी में कैश आए ना, यानी कैश खुद रखेंगे, नाम कैशियर का। और फिर ढूंढेंगे कैसे करें इसको, कैसे बनाएं। फिर एक प्रोग्राम करेंगे, अपनी जेब से पैसा लगाएंगे थोड़ा सा प्रोग्राम बुक कराने के लिए, <clears throat> और उसके बाद में फिर निकल जाएंगे मार्केट में। हमने एक संगठन बनाया है, जितने रिश्तेदार हैं, जितनी आसामी है, सबसे पैसा इकट्ठा कर लाएंगे। फिर वो संगठन बनाएंगे, फिर उसमें दो चार पदाधिकारी बनाएंगे, फिर ढूंढेंगे ऐसे आदमी को जो बीच की कुर्सी पे बैठे और पैसा दे।
बीच की प्रधानी की मुख्य अतिथि की, मुख्य वक्ता की जो सीट होती है उस पर पैसे लिए जाते हैं। मेरे से भी मांगने कई लोग आए कि आपको हम अध्यक्ष बनाएँगे, प्रधान बनाएँगे, बीच की कुर्सी में बनाएँगे, हमको बीस हज़ार का चंदा दे दो, तीस हज़ार का दे दो, पचास हज़ार का दे दो, एक लाख का दे दो। जितनी भीड़ इकट्ठी करोगे उतने ज़्यादा पैसा देने वाले आ जाते हैं, चुपचाप पैसे देते हैं, वो किसी को बताते भी नहीं है। कई बार झगड़ा हो जाता है, अगर मुख्य अतिथि दो हो जाए तो पुल खुल जाती है कि तेने हमसे बीस हज़ार ले लिए और उससे तीस ले लिए, मुझे क्यों नहीं बनाया। तो वहाँ से पैसा आता है, फिर वहाँ पार्टी होती है, फिर वो जो कार्यक्रम होता है वो उनका निजी कार्यक्रम होता है, प्राइवेट। वो कार्यक्रम संघ ने नहीं दिया उनको, वो कार्यक्रम उन्होंने खुद पैदा किया, उसके वो खुद मालिक हैं, खुद वो उस कार्यक्रम को लेकर घूमते रहते हैं पूरे साल और दोबारा उस कार्यक्रम का इंतज़ाम करते हैं। इस तरह से संगठन बनते हैं। जो पब्लिक होती है उसकी भागीदारी संगठन में ना के बराबर होती है। उसको सिर्फ़ एक बार बुलाया जाता है कि आओ बैठो और जो हम कह रहे हैं सुनो और ताली पटकाओ और जाओ अपने घर। इस काम के लिए पब्लिक बुलाई जाती है। वो दुहाई देते हैं आपको कि हमको संविधान बचाना है, डेमोक्रेटिक सिस्टम बचाना है, हमको डेमोक्रेसी से करना है। ये जो व्यक्तिवाद है, ये जो राजतंत्र है, ये जो सारा का सारा एनार्की चल रहा है, राजशाही चल रही है, इसके खिलाफ है हम। बाबा साहब ने हमको डेमोक्रेसी दी है, इसलिए डेमोक्रेसी बचानी है, ये प्रजातंत्र है, संविधान बचाना है, खूब आपको सिखाएँगे, मगर डेमोक्रेसी अपने अंदर अप्लाई नहीं करते। अपने अंदर क्यों नहीं अप्लाई करते? क्योंकि भारत का जो चुनाव होता है, चाहे वो किसी भी तरह का चुनाव होता हो, किसी भी तरह से होता हो, मगर फिर भी वो भारत के सारे के सारे जो लोकसभा में लोग बैठे हुए हैं, वो साल में एक बार पब्लिक के पास जाते हैं, पाँच साल में एक बार, और पाँच साल में एक बार उनकी खुशामद करें या अपनी ट्रिक लगाएँ या कोई चालबाजी करें या कुछ भी करें, तिकड़म लगाएँ, मगर वो पाँच साल में लोगों से पूछते हैं कि भाई कौन सा प्रतिनिधि आना है, कौन सा नहीं, उसका चुनाव होता है। यानी कि जो लोकसभा है, सरकार है, वो भी पाँच साल में एक बार पब्लिक की राय लेती है। आप मुझे कोई संगठन बता दो जिसने पब्लिक की राय ली हो कभी। एक संगठन बता दो जिसने पब्लिक को ये कहा हो कि पब्लिक अपनी राय दो कि हम संगठन चलाने लायक हैं या नहीं है, या तुमको कोई और पसंद है, या संगठनों से कुछ फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। सरकार भी हर साल अपने खर्चे का बजट बताती है, जो बजट आजकल सेशन चल रहा है कि हमारा ये चाहे कैसा ही बताए, मगर वो बताते हैं कि इतनी आमदनी है और इतना हमारा खर्चा है, यहाँ या इस मद में खर्चा करेंगे, इसमें करेंगे, ये घाटा है, ये फ़ायदा है। मगर आप मुझे एक संगठन ऐसा बता दो जो पब्लिक को ये बताता हो कि जी हमने इतना पैसा इकट्ठा करा और इतना पैसा यहाँ खर्च हो गया और इतना पैसा बचा और इतना पैसा ये हुआ, कोई आपको बताने वाला मिलेगा नहीं। सरकार भी अपने विरोधियों से साल में मिलती है, सारा ऑल पार्टी मीटिंग होती है, सारे लोग मिलते हैं, आपस में बातचीत करते हैं, चाहे भले ही वो विरोधी हैं वहाँ पर कितने भी हैं। आप मुझे कभी बता दो कि ये सारे संगठन हमारे जिनकी संख्या उनतीस लाख है, वो कभी आपस में मिलकर बैठे हों। कोई बैठक बता दो, कोई फ़ोटो बता दो जिसमें सारे के सारे संगठन वाले लोग बैठे हों, बड़े बड़े संगठन वाले।
और क्या कहते हैं? हम बाबा साहब के अनुयायी हैं। अरे भाई, किधर से बाबा साहब के अनुयायी हो तुम? तुम बाबा साहब के अनुयायी हो या बाबा साहब के सत्यानाशी हो? बाबा साहब ने कहा था, इकट्ठे हो जाओ। तुम तो इकट्ठे होने का नाटक भी नहीं कर सकते। तुम तो इकट्ठे बैठ के चाय पी के फ़ोटो भी नहीं खिंचवा सकते। एक तसल्ली नहीं हुई समाज को कि उसके नेता, उसके अगुआ एक साथ बैठ के कभी चाय भी पी ले, फ़ोटो खिंचवा ले, एक फ़ोटो भी कभी आ जाए उनका, एक फ़ोटो भी कभी कहीं नहीं दिखाई देता। जब हिस्ट्री आगे लिखी जाएगी तो ये बात लिखी जाएगी कि ये जो उनतीस lakh S C S T OBC इनको समण बोलते हैं, उनके जो नेता थे, उनका एक फ़ोटो नहीं मिला कहीं एक साथ बैठे हुए, विचार नहीं मिला। इसका मतलब सबके विचार अलग अलग हैं, सब अलग अलग कल्याण करना चाहते हैं, इसका मतलब सबकी विचारधारा अलग अलग है। तो विचारधारा बाबा साहब की नहीं है, क्योंकि बाबा साहब की विचारधारा होगी तो अलग अलग कैसे होगी? बाबा साहब तो एक ही विचारधारा के गए भाई उनतीस लाख संगठनों को उनतीस लाख विचारधारा थोड़ी देखे गए कि तेरे को ए, तेरे को बी, तेरे को सी, तेरे को डी, तेरे को ए बी, तेरे को जे डी, तेरे को फलाना, तेरे को फलाना। एक उन्होंने विचारधारा दी है और वही विचारधारा दी है जो सारे महापुरुषों की और वही लिखा हुआ है वॉल्यूम्स के अंदर। भाई कौन से वॉल्यूम पढ़ के आते हो? तो ये जो सारा का सारा सिस्टम चल रहा है, इस सिस्टम के दोषी उनतीस लाख संगठनों के चलाने वाले नहीं हैं। जो उसके नेता हैं वो नहीं है। जो चार लाख एक्टिवेट संगठन जो चला रहे हैं अलग अलग जो चला रहे हैं, जो बाबा साहब की अलग अलग आइडियोलॉजी चला रहे हैं, जो बाबा साहब के नाम पे अपनी आइडियोलॉजी चला रहे हैं, वो इसके दोषी बिल्कुल नहीं है। इसके दोषी वो लोग हैं जो लोग उनसे उम्मीद लगा के उनको नेता मान रहे हैं, यानी हम और आप। वो नहीं है, वो बिल्कुल पाक साफ़ हैं, वो तो ईमानदारी से अपना लूटने का काम कर रहे हैं, वो तो ईमानदारी से बाबा साहब के संविधान को गड्ढे में पहुँचाने का काम कर रहे हैं, वो तो ईमानदारी से हमको बहका रहे हैं कि भाई देखो ये काम नहीं हो सकता, ये काम नहीं हो सकता, और हम सत्तर साल से आपको बता रहे हैं कि नहीं हो सकता बार बार, फिर भी हम तुमसे पैसे लेने आ रहे हैं। वो तो ईमानदारी से बता रहे हैं, मगर हम इतने निकम्मे लाल रहे हैं कि हम समझने को तैयार नहीं है कि भाई उनके बस की नहीं है, और वो बार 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 कह रहे हैं इस बात को कि हमारे बस की नहीं है, क्योंकि हर बार उनके मुद्दे बदल जाते हैं, उनका एक भी मुद्दा आज तक पूरा नहीं हुआ। आप किसी भी संगठन में जितने भी सामाजिक हैं या जितने भी धार्मिक हैं या जितने भी राजनीतिक हैं या जितने भी हैं, उनके मैनिफेस्टो उठा लो, उन्होंने जो अपने संविधानों में लिखा हुआ है उद्देश्य वो उठा लो, जो वो पर्चे हैंडबिल छापते हैं वो उठा लो, और उनसे पूछो कि बताओ आरक्षण बचाने वाले तुमने कितना आरक्षण बचाया, आरक्षण बचाने के नाम से तुम बीसों साल से पैसा ले रहे हो, तुमने कितना आरक्षण बचाया, भाई आरक्षण तो सारा चला गया। उन सरकारी कर्मचारी से पूछो कि तुमने अपने उसमें लिखा हुआ है कि सरकारी नौकरी प्रोटेक्ट करोगे, तुमने अपने संविधान में लिखा हुआ है कि तुम तुम सरकार से लड़ोगे अपने उसके अधिकारों के लिए, या तो तुम्हारे डिपार्टमेंट नहीं बिक गए, हमारी क्या मदद करोगे, डिपार्टमेंट नहीं बचे तो डिपार्टमेंट को बचाओ। जो धर्म के जितने लोग हैं जिन्होंने संगठन बना रखे हैं, वो कहते हैं कि हमको बोध गया छुड़ाना है, हमको ये छुड़ाना है, हमको ऐसे करना है, हमको एक विश्व बौद्ध संघ बनाना है। विश्व बौद्ध संघ से तो कम की कोई बात ही नहीं करता, और हमको ऐसे करना है, और सारे अलग टुकड़ों में, और कौन सा इकट्ठा कर दिया भाई, कौन सा संघ एक बना दिया, कौन सा काम कर दिया, कौन सा बोध गया छुड़ा लिया, कौन सा काम किया। तो उनके जितने संविधान में लिखे हुए हैं सत्तर साल से एक भी वादा पूरा नहीं हुआ, एक भी वादा पूरा नहीं हुआ है।
और वो क्या करते हैं, देखो कमाल की बात, पहले एक एजेंडा लेके आएँगे, हम ये काम करेंगे, फिर वो नहीं होता, फिर वो दूसरा लेके आते हैं, कोई समस्या आ जाती है, अब हम ये करेंगे, फिर वो तीसरा लेके आ जाते हैं, फिर देखते हैं कि पर्चे में मुद्दे ज़्यादा हो गए तो फिर कहते हैं कि हमें राजनीतिक पार्टी में जाकर पूरा करेंगे, फिर वो चुनावों में चले जाते हैं, राजनीतिक पार्टी में चले जाते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि उनका नाम ज़्यादा हो गया। हमारे साथ में ये जो हो रहा है इसकी ज़िम्मेदारी हमारी है, उनकी नहीं है जो कर रहे हैं। उनका तो धंधा है, उनका तो चंदा है, उनके तो मौज आ रही है। दरअसल हम उनको लगातार लगातार सपोर्ट कर रहे हैं और हम उनमें पूरा यकीन कर रहे हैं। और जैसे सरकार से, सरकार आती है हमसे पाँच साल में एक बार पूछने के लिए कि बताओ मैं ठीक काम कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ, वो कभी नहीं आते हमारे पास। इसलिए हमें ये पता ही नहीं है कि हम उनसे ये भी कह सकें कि भाई तुम्हारा काम ही ठीक नहीं है, भाई कहोगे कहाँ जाके, कोई वो पब्लिक में तो आज जाते नहीं, पब्लिक में उनका कोई डेमोक्रेटिक सिस्टम है नहीं, वो अपने अपने घर के लीडर हैं और हमारी मजबूरी है और हमको कहते हैं कि हम ही तुम्हारे लीडर हैं। इसलिए उनसे सवाल जवाब करना शुरू करें और तेजी से करें, और सवाल जवाब के साथ साथ में उनसे पूछें कि तुम्हारा जो भी सिस्टम है, जो हमें लूटने पिटने का सिस्टम है, वो कब तक चलेगा, कैसे चलेगा, आखिर इसका अंत क्या है, उन्हीं से पूछें। और तुमने हमें इस अंतहीन सिलसिले में क्यों डर डाला हुआ है, और अगर नहीं समझ में आती है तो उनका पैसा रोक दें। अगर उनका पैसा रोक देंगे तो आपके बच्चे बच जाएँगे। ये सबसे सरल उपाय है। अगर आप नहीं पूछ पाते हैं तो उनका पैसा रोक रोक दीजिए, उनकी रसद रोक दीजिए, वो आपको बताने खुद आ जाएँगे आपके घर कि हमारा पैसा मत रोको, हमने ये काम किया है, हमारा पैसा हमको दे दो, हम ये काम करने वाले हैं। तब आप उनसे बार्गेनिंग कर सकते हैं, तब उनसे कर सकते हैं। ये उनके लिए है जिनका समण संघ में यकीन नहीं है, ये उनके लिए है जिनका संगठनों में यकीन है, जिनका समण संघ में यकीन है, जिसका संघ में यकीन है, वो इधर आ जाओ। यहाँ ना तो पैसे लिए जाते हैं, फिर भी यहाँ हिसाब दिया जाता है। हर संडे को आपको हिसाब मिलेगा कि कितना काम हो चुका है, कितना काम कर रहे हैं। ये हिसाब देने का जो पद्धति है हमारी नहीं है, हमें इतनी अकल नहीं, हम साफ बता दें कि हम उस बात को समझ भी सकें। ये तो जो समण लोग थे हमारे पुराने बाप दादा और जो हमारे परदादा थे, उनकी ये पद्धति थी कि वो पंद्रहवें दिन हिसाब दिया करते थे कि समाज में जो लोग एक टाइम की रोटी ले रहे हैं, बस पचास हजार ऐसे लोग थे जो समाज से एक टाइम की रोटी लेते थे और फटे पुराने कपड़े लेते थे बस, और पूरे दिन समाज को पढ़ाते थे। वो भी पंद्रहवें दिन हिसाब देते थे कि हमने तुम्हारी रोटी का इतना काम किया, इतना काम किया, इतना काम किया, और कोई गलत काम किया तो उसकी सजा मिलती थी उनको, और फिर वो लगातार काम करते रहते थे समाज को जगाने के लिए। तो समण संघ में वो सारी की सारी चीजें हैं कि ना तो आपसे जिंदगी में कभी पैसा लिया जाएगा, यानी पब्लिक से कभी जिंदगी में पैसा नहीं लिया जाएगा पब्लिक से।
और ना ही यहाँ कभी ज़िंदगी में नेता होगा, कभी नेता नहीं होगा। अगर नेता हो यहाँ तो जितने भी ये समण संघ के जो स्पोक हैं, आप उनके मुँह पर थूक सकते हो कि तुमने कहा था कि यहाँ नेता नहीं होगा, ये नेता बन गया, थूक सकते हो आप। मगर यहाँ राजनीति में जाने के लिए बिल्कुल मना किया हुआ है कि समण संघ ज़िंदगी में राजनीति में नहीं जाएगा। मगर राजनीतिक क्षेत्र में समण संघ को छोड़ के कोई व्यक्ति जा सकता है जो पहले समण संघ का काम करता है। ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है, किसी के अधिकार को रोका नहीं गया है। समण संघ ने अपना अधिकार ये ये कहा है कि वो ज़िंदगी में समण संघ उसमें राजनीति में नहीं जाएगा। मगर समण संघ में रहता हुआ कोई व्यक्ति राजनीति में जाना चाहे, उसका वेलकम है, वो जा सकता है, मगर समण संघ नहीं जाएगा, उसको समण संघ की एक्टिव मेंबरशिप छोड़ के जाना पड़ेगा, नॉर्मल मेंबरशिप तो वो रहेगा। इसलिए अधिकार रोका नहीं गया है, जा सकता है, लड़े, खूब लड़े। संवैधानिक है, बाबा साहब ने संविधान बनाया, बाबा साहब ने राजनीतिक पार्टी बनाई है, बाबा साहब ने कहा भी है कि राजनीतिक अधिकार दे के जा रहे हैं, उस अधिकार का इस्तेमाल भी करना चाहिए, मगर संघ को ज़रूरत नहीं है, संघ नहीं जाएगा कभी भी। और संघ कभी अगर राजनीति में जाए तो जितने इसके एक्टिव मेंबर हैं आप उनकी टांग पकड़ के खींच सकते हो कि क्या बोला और क्या नहीं, क्योंकि ये समण संघ ज़िंदगी में कभी राजनीति में गया ही नहीं, कभी इसमें नेता बना ही नहीं, कभी इसने पैसा लिया ही नहीं, कभी इसने मंचमाला ली ही नहीं, कभी इसके यहाँ पे कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई दिखावा होता हो या कोई ऐसा सिलसिला ऐसा होता हो। यहाँ सब लोग अपनी रोटी रोटी खाते हैं, यहाँ कोई किसी की रोटी खाता नहीं, या कोई किसी की गाड़ी में बैठ के जाता नहीं। गाड़ी में अगर चार लोग बैठ के जाएँगे तो बराबर का पैसा उसको दे देते हैं, जिसकी गाड़ी और जिसका पेट्रोल होता है उसको दे देते हैं। तो यहाँ निर्णय लेने के लिए भी पूरा संघ ही है। यहाँ चूँकि नेता नहीं है, यहाँ पद नहीं है या पदाधिकारी नहीं है, यहाँ तो सारे के सारे डिसीजन जितने भी होते हैं या बैठ के लेते हैं। अभी संडे को, जो संडे आ रहा है, छह से लेके आठ बजे तक सारे सारे जो इसके एक्टिव मेंबर बैठेंगे, चर्चा करेंगे किस किस नियम की ज़रूरत पड़ रही है, कौन कौन सा नियम बनाना है, और वो नियम कोई रखे या ना ना रखे उससे फर्क नहीं पड़ता। वो नियम हाउस में जब रखा जाता है उस पर सारी चर्चा होती है, पास हो गया तो वो नियम हाउस का, वो नियम उस व्यक्ति का नहीं जिसने रखा है। व्यक्ति की यहाँ कोई प्रॉपर्टी नहीं है, व्यक्ति का तो यहाँ कहीं जिक्र भी नहीं है, वो नियम हाउस का हो गया, संघ का नियम हो गया। तो यहाँ जो लोग मीटिंग कराते हैं तो कहते हैं हमको ये मीटिंग करनी है तो करो भाई। तो जैसे बहादुरगढ़ में जो सुधीर कुमार है वो मीटिंग करा रहे हैं तेरह तेरह फरवरी की, वो जो मीटिंग करा रहे हैं वो सुधीर कुमार की मीटिंग नहीं है। वो सुधीर कुमार ने को संघ ने कहा है कि आप ये मीटिंग करें, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं कर सकता हूं, तो वो संघ की मीटिंग है, यानी कि संघ ने सुधीर कुमार को मीटिंग के लिए कहा है, वो हम मीटिंग करेंगे, तो वो मीटिंग संघ की मीटिंग है। उसके जो जितने भी उसके मेरिट या डीमेरिट होंगे वो संघ के हैं। सुधीर कुमार तो उसमें एक निमित्त साधन मात्र हैं। जैसे कार कहीं चलती है वैसी व्यक्ति कहीं चलता है। यहाँ किसी के नाम से कुछ नहीं होता और यहाँ कभी किसी के नाम से कुछ नहीं होगा। काम सारे करेंगे मगर वो संघ के लिए होगा, वो संघ ही एक तरह से करता है, काम तो व्यक्ति ही करेगा मगर संघ सुप्रीम होता है, व्यक्ति का नाम नहीं होता। ये संघ की परंपरा है। इसीलिए संघ की परंपरा में आपने देखा होगा कि समण संघ में, यानी बुद्ध से पहले के जो संघ बना हुआ है और जो बुद्ध ने संघ के नियम बनाए उसमें बनाए, उसमें किसी का नाम भी नहीं है।
एक नियम पे भी ये नाम नहीं है कि ये नियम उसका है, संघ का ही नियम है, संघ का ही सब कुछ है। ये संघ की खास बात होती है और ये संघ की सबसे अच्छी बात होती है। और इसी संघ की इस खास बात की वजह से आज यहाँ आपकी संख्या 340 342 है। हालांकि ये संख्या कम है, ये संख्या 500 होनी चाहिए थी। और कोशिश करें कि शुभ शनिवार जो हमारा आता है उसको 500 पहुंचा दें, क्योंकि 450 के करीब तो पहुंच चुकी है। एक बार 500 पहुंचा देंगे तो फिर सोचेंगे कि पोर्टल को आगे 1000 तक बढ़ाया जाए या नहीं बढ़ाया जाए। कारण क्या है कि संख्या बढ़ने से जो लोग आते हैं, जो देखते हैं, उनको ये पता चलता है कि समण संघ का जो कॉन्सेप्ट है वो कहाँ तक जा रहा है। एक घर में चार चार लोग सुनते हैं तो जाहिर सी बात है चौदह सौ पंद्रह सौ लोग रोज सुनते हैं, और आधे लोग रोज नए आते हैं और आधे लोग पुराने होते हैं, तो सात सौ आठ सौ लोग रोज नए सुनते हैं। उसके बाद में वीडियोज में सुनते हैं वो अलग सुनते हैं, और जो चर्चा करते हैं वो अलग सुनते हैं, और जो समण संघी सारे रोज फोन पर बताते हैं वो अलग बताते हैं, और लगातार मीटिंग चल रही है वो अलग चल रही है। आपकी एक 26 जून की मीटिंग है जो मध्य प्रदेश, जो ग्वालियर के अंदर है, जो डॉक्टर्स की मीटिंग है, जो सेकंड इंटरनेशनल मीटिंग है वो 26 जून की है। जितने डॉक्टर हैं वहां जुड़ने जाके। आपकी एक बड़ी मीटिंग होने वाली है जो लखनऊ में है, जो 17 अप्रैल को होने वाली है, उसकी वहाँ जो कमेटियां वो बन रही हैं, वो बड़ी मीटिंग होगी, क्योंकि 14 अप्रैल के बाद की पहली मीटिंग है, पहला संडे है, तो वो मीटिंग 700 800 हजार में जाएगी। वो मीटिंग की तैयारियां वहां चल रही हैं। दिल्ली में 1000 स्पोक की मीटिंग पास हो चुकी है, डेट हाउस में फिर दोबारा पास होगी जब आएगी, तो 1000 स्पोक कम से कम आने हैं पूरे ऑल इंडिया से। अगर आप दिल्ली की मीटिंग में अटेंड करना चाहते हैं स्पोक, तो उसके लिए स्पोक बनिए। तो स्पोक क्या होता है उसको जान लीजिए। यहाँ जितने भी लोग काम कर रहे हैं दो तरह से काम कर रहे हैं। एक तो साधारण लोग काम कर रहे हैं, समण संघ में सारे के सारे मेंबर होते हैं, यानी जो समण पैदा हो गया, जो समण परिवार में पैदा हो गया, एस सी एस टी में हो गया, वो इसका मेंबर है। कोई फीस नहीं होती मेंबरशिप की, ना ही कोई पर्चा भरा जाता है, ना ही कोई फॉर्म होता है, ना ही कोई नंबर होता है, ना ही कोई आईडी, आईडी कार्ड होता है, कुछ नहीं होता। बस समण संघ में पैदा हो गया, इसका मेंबर हो गया, जन्मजात मेंबर है। और दूसरे जो लोग हैं जो यहाँ काम कर रहे हैं, उनमें जो ज्यादा काम करने वाले हैं उनको बोलते हैं महापुरुषों की बात को बताने वाले प्रवक्ता। उसको अंग्रेजी में स्पोक बोलते हैं, तो उसको अंग्रेजी में स्पोक बोलते हैं। वैसे तो उसका उपट्ठाक नाम है, उपट्ठाक का मतलब है सेवक। उपट्ठाक नाम थोड़ा सा टेढ़ा है इसलिए उपट्ठाक नहीं बोलते, उपट्ठाक का मतलब है सेवक हो गए। जैसे जो आनंद थे बुद्ध के उपट्ठाक थे, वो उनके सेवक थे। तो यहाँ हर व्यक्ति उपट्ठाक के सेवक है। तो जितने भी ये उपट्ठाक हैं, ये सारे के सारे एक हजार उपट्ठाक दिल्ली में आएंगे, एक हजार की संख्या मिनिमम है, हर राज्य से आएंगे, वो पूरे देश की एक मीटिंग होगी और विदेशों से भी उसमें लोग आएंगे। तो आप अगर उस मीटिंग में शामिल होना चाहते हैं तो आपके लिए कंडीशन है कि आप पहले उपट्ठाक बने, सेवक बने, स्पोक बने पहले आप। और स्पोक बनने का प्रोसीजर आपको जिसने आपको लिंक भेजा है वो बताएगा, या यहाँ चैट बॉक्स में आप अपना पूछ लीजिए लिख कर के भाई मुझे उपट्ठाक बनना है या स्पोक बनना है, सेवक बनना है, तो मैं यहाँ अपना नंबर देता हूं, मुझे इसमें जोड़ा जाए, तो वो आपको स्पोक्स बना देंगे, स्पोक बना देंगे। नहीं तो मेरी इस बात के बाद में आप यहाँ बोल सकते हैं कि भाई मुझे यहाँ मीटिंग में शामिल होना है या काम करना है, तो मुझे स्पोक बनाया जाए।
देर सवेर यहाँ दसियों हज़ार, दसियों लाख बनेंगे। वो इसलिए बनेंगे कि हमारे चेहरे में कोई खास बात नहीं है, या जितने भी लोग बोल के गए हैं उनके चेहरे में कोई खास बात नहीं है। हमारे चेहरों में अगर कुछ चुंबक होती या कोई खास बात होती तो ये करिश्मा बहुत पहले हो गया होता। ये करिश्मा जो हो रहा है कि लगातार लगातार लोग जुड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं और मीटिंग पे मीटिंग होती जा रही है, वो करिश्मा इस बात का है कि समण संघ का जो सिद्धांत है, जो पुराना सिद्धांत है, वो अब निकल के आया है और वो चमत्कारी है, वो कल्याणकारी है, वो आपको पार लगा देगा, वो आपको जिता देगा, वो आपको आपके बच्चों को अच्छी तरह से आगे बढ़ा देगा। उसने पहले भी ये काम किया है, इसलिए वो सर्टिफाइड है, वो टेस्टेड है। जो समण संघ का सिद्धांत है, क्या सिद्धांत है? जुड़ना है और जोड़ना है और इकट्ठा होना है और मधुमक्खी के छत्ते की तरह इकट्ठा होना है और किसी व्यक्ति के पीछे इकट्ठा नहीं होना है और कहीं गुट बना के इकट्ठा नहीं होना है, कहीं ग्रुप बना के नहीं इकट्ठा होना है। बस परिवार से परिवार, पड़ोसी से पड़ोसी और देश से देश और शहर से शहर, नगर से नगर, गाँव से गाँव, गली से गली, मोहल्ले से मोहल्ले, ऐसे ही नेट बनाना है जैसे ये है। जितनी जल्दी आप उस नेट को बना देंगे, इस जाल को बना देंगे, मधुमक्खी के जाल को बना देंगे, उतनी जल्दी मधुमक्खियाँ उसमें शहद डालना शुरू कर देंगी और शहद उसमें जमना शुरू हो जाएगा। भाई शहद लाओगे और घर नहीं होगा, उसे रखोगे कहाँ? वो तो सड़ जाएगा। आप जहाँ भी रखोगे बिना घर के वो बेकार हो जाएगा। इसलिए जितनी मेहनत भी आज आप तक की आप है, जो भी मेहनत आप करते आ रहे हो सत्तर साल में संविधान के तहत में बाबा साहब की बात मानते हो, वो सब आपकी बेकार है, क्योंकि आपके पास घर नहीं है। आप मेहनत तो पूरी कर रहे हो, आप संगठनों को पैसा भी दे रहे हो, आप सारे काम कर रहे हो, मगर आपके पास में संग नहीं है। वो जो छोटे छोटी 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 जो कोठरियाँ हैं उनमें शहद इकट्ठा होता है, गिर जाता है, शहद इकट्ठा होता है, गिर जाता है, शहद इकट्ठा होता है, गिर जाता है, जमीन पर गिर जाता है, सड़ जाता है, या उसको कोई उठा के ले ले लिया जाता है। इसलिए आपको अपने पुराने बड़े घर की आवश्यकता है और ऐसे घर की आवश्यकता है जिसमें आपकी हर चीज सुरक्षित रहे, आपकी इज्जत सुरक्षित है, आपकी मेहनत सुरक्षित है, आप सुरक्षित हैं। मेहनत कैसे सुरक्षित है भाई? मेहनत ऐसे सुरक्षित है कि अब तक जितनी लोगों ने काम किया सामाजिक संगठनों में, उनमें क्या हुआ कि किसी ने काम किया ज्यादा बढ़िया, सीधा साधा आदमी है, खूब मेहनत कर रहा है, पैसा भी दे रहा है, सब कर रहा है, और जब मेहनत करने के बाद में कुछ परिणाम आया तो परिणाम किसको मिलता है? नेता को, नेता के साले को, नेता के बेटे को, नेता के चाचा को, नेता के भतीजे को, नेता के मौसा को, यानी जो अगुआ कर रहा है फिर वो सब भूल जाता है। अधिकार उसका है जिसने सबसे ज्यादा मेहनत की, पहला राइट नेचुरली उसका बनता है जिसने अपना घर बर्बाद किया, जिसने अपना पूरा पैसा लगा दिया, जिसने अपना पूरा टाइम लगा दिया, पूरी जवानी लगा दी। ऐसे लोग मायूस हो गए क्योंकि उनके बच्चों ने भी उनको गाली बकनी शुरू कर दी, तुमने क्या सामाजिक काम किया, तुमने कुछ तो मिला नहीं, देखो फलाने आदमी का क्या हो गया, वो फॉर्च्यूनर में घूम रहा है, वो टोयोटा में घूम रहा है, वो मर्सिडीज में घूम रहा है, उसकी कोठियां बन गई, उसकी फैक्ट्री बन गई। ये बातें समाज को तोड़ गई और मायूस कर गई। इसलिए समण संघ का पुराना सिद्धांत खंगाला गया। जब वो सिद्धांत खंगाला गया तो पता चला कि उसमें एक सीनियरिटी लिस्ट होती है। सीनियरिटी लिस्ट ऐसे होती है कि जैसे काम करने के लिए आज आया चमनलाल, और चमनलाल की उम्र है आठ साल या अट्ठारह साल का चमन लाल है, तो उसने आज काम शुरू किया तो उसका डेट लिख गया कि भाई इसने चार फरवरी से चमन लाल ने काम शुरू किया। अब चमन लाल के साथ के बाद काम करने के बाद आया दो दिन बाद या दो घंटे बाद या चार दिन बाद या पाँच दिन बाद मदन लाल। अब जो मदन लाल आया है और उसकी उम्र है साठ साल और उसने काम शुरू किया, तो जो मदन लाल है साठ साल वाला, वो उस अट्ठारह साल वाले से हमेशा दो दिन छोटा रहेगा काम में। उम्र में बड़ा हो सकता है मगर काम की जो सीनियरिटी है काम की चलती है, इसलिए जो जब पहले काम करना शुरू करेगा, जो जल्दी काम करना शुरू करेगा, उसकी उम्र बड़ी होती है। तो यहाँ लिस्ट बन रही है, यहाँ सब लोग देखते रहते हैं, यहाँ एक एक चीज लिखित में आ रही है, तो आपका काम बेकार नहीं जाने वाला। जो पहले काम करेगा उसका काम सीनियरिटी के हिसाब से, इज्जत के हिसाब से ज्यादा रहेगा। इज्जत तो सभी की होती है, क्योंकि यहाँ सबको सर कह के बोलते हैं और महिलाओं को बहन जी कह के बोलते हैं। कई बार बताया, बार बार बताते हैं, मगर काम का जो आपका सीनियरिटी है वो उम्र के हिसाब से नहीं है। इसलिए जिसका पहले जिस दिन से डेट आएगा काम करेगा, उसकी उसी दिन से इज्जत होनी शुरू हो जाएगी, सीनियरिटी हो जाएगी। तो बड़े चालाक लोग आते थे उस समय, कह रहे भैया आज हम काम करने आए और काम करे और भाग गए, फिर कब आएंगे? दो महीने बाद आएंगे, और फिर आके कहेंगे हमारा नाम तो लिखा हुआ है, हम तो उस दिन आए थे, हमारी तो तारीख वही रखो दो दिन बाद। तो ऐसा नियम नहीं होता। बुद्ध ने कहा है कि नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। कोई आदमी काम छोड़ के भाग गया, वो दोबारा आएगा तो फिर नीचे से स्टार्ट होगा, उसका जो नंबर खाली होगा उस पर लगेगा उसका। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई आदमी नाम लिखा के भाग गया, जैसे होता ना बस की सीट पर रुमाल रख दिया तो बस की सीट हो गई। ये बस की सीट नहीं है भैया, ये तो काम करोगे तो लगातार काम करते रहोगे, नाम मेंटेन रहेगा। काम लगातार नहीं करोगे, जब दोबारा करोगे तो फिर नीचे से स्टार्ट होगा, तो सीनियरिटी चली जाएगी। तो काम जो जितना करेगा उसका काम उतना महफूज है या लिखा जा रहा है, काम आपका सुरक्षित है। तो सुरक्षा के काम का क्या फायदा है? एक तो उसका मान सम्मान हमेशा बरकरार रहेगा, उसके बच्चों को भी ये पता रहेगा कि समण संघ में उसके पिताजी ने, उसके चाचा ने तब से काम स्टार्ट किया, ये उनका रिकॉर्ड है। दूसरा, जब सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो हम इकट्ठे किस लिए हो रहे हैं? हम इकट्ठे इसलिए हो रहे हैं कि संवैधानिक अधिकार हमको सारे चाहिए, और संवैधानिक अधिकार उन्हीं को मिलते हैं जो इकट्ठे होते हैं। तो जब संवैधानिक अधिकार आएंगे तो संवैधानिक अधिकार क्या होते हैं? बजट में से हिस्सा, नौकरी, सुरक्षा, कोई काम के लिए लोन, कहीं कोई सरकारी काम में फायदा, कहीं कोई जमीन का अलॉटमेंट। तो ये किसको मिलेंगी? ये लोगों को मिलेंगी, और उनको मिलेंगी जो इकट्ठे हैं, जो अपना अधिकार संविधान मिलेगा उनको मिलेंगी। तो जब इसके मिलने का नंबर आएगा तो समण संघ ये बताएगा कि ये रही लिस्ट भाई, और इस लिस्ट के हिसाब से इन इन लोगों का राइट पहले बनता है। राइट तो सबका है, मगर पहला राइट इनका बनता है, इसलिए पहले इनको दो, क्योंकि लड़ाई इन्होंने लड़ी है, मेहनत इन्होंने की है, इकट्ठे ये हैं, समझदार ये हैं, और इनके नाम लिखे हुए हैं, और वो नाम हर हफ्ते चेक होते हैं, और यहाँ एक एक आदमी की अटेंडेंस भी चेक होती है कि कौन आदमी आ रहा है, कौन जा रहा है। इसलिए इस बार गड़बड़ होने की बात नहीं है, आपका शहद कोई लेकर नहीं भागने वाला, आपका शहद पक्का रहेगा, क्योंकि शहद का कंप्यूटर में रिजल्ट चल रहा है। इसलिए बेफिक्र होकर यहाँ आए और बेफिक्र होकर काम करें। फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई डाउट है तो इधर आइए और आके देखिए, और कोई गड़बड़ है तो उसको बताइए। दूसरी बात, व्यक्ति बदल सकता है, एक व्यक्ति बदल सकता है चला जाए, दो बदल सकते हैं चला जाए, तीन बदल सकते हैं चले जाए, सौ बदल सकते हैं चले जाए, मगर संघ कहीं नहीं जाएगा, क्योंकि पद नहीं है यहाँ पर, कोई पदाधिकारी नहीं है, इसलिए इसको कोई बेच नहीं सकता, इसका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकता, क्योंकि संघ का कभी कोई रजिस्ट्रेशन होता ही नहीं है। इसलिए अगर कोई व्यक्ति इसको कभी रजिस्टर्ड कराए तो वो संघ ही नहीं है, वो संगठन है। संगठनों के रजिस्ट्रेशन होते हैं, संघ का मालिक तो संघ ही होता है। यहाँ लगभग सौ परसेंट गारंटेड है, क्योंकि महापुरुषों ने तो पक्का काम करके दिया है। फिर भी कोई मनहूस आ जाए, फिर भी कोई दलिद्दर आ जाए, फिर भी कोई बदतमीज आ जाए, फिर भी कोई लालची आ जाए, फिर भी कोई राग आ जाए, तो उसका इलाज है। उसका इलाज ये है कि एक व्यक्ति की यहाँ चलती नहीं, एक व्यक्ति का यहाँ कोई नियम नहीं है, दो व्यक्ति की नहीं चलती, तीन की नहीं चलती, इक्यावन परसेंट लाओ, इक्यावन परसेंट बहुमत होगा तो वो अपनी चला सकता है। तो जैसे जैसे संख्या बढ़ती जा रही है, कहाँ से लाएगा इक्यावन परसेंट? भाई चार आदमी हो तो उनमें तो दो आदमी को तोड़ना आसान है, दो आदमी हो तो एक को तोड़ना आसान है, दस आदमी हो तो उनमें से पांच छह को, यहाँ तो हजारों हैं, कहाँ तक तोड़ेगा? बूढ़ा हो जाएगा, मर जाएगा, पीढ़ियां खिंच जाएंगी, तोड़ नहीं सकता। और संघ तो जो फैसला करता है वो नेचर पे ही करता है। इसलिए संघं शरणं गच्छामि जो बोला हुआ है बुद्ध ने, इसलिए बोला है कि आपको संघ की शरण में जाना है। ये वो संघ है। भिक्खु संघं शरणं गच्छामि नहीं बोला, ये नहीं कहा कि भिक्खु की संघ की शरण में जाना है, ये कहा है संघ की शरण में जाना है। और खुद बुद्ध समण थे इसलिए उनका संघ है। जो बाबा साहब है वो समण थे इसलिए उनका संघ है। ज्योतिबा फुले समण थे इसलिए उनका संघ है। जो साहू जी महाराज वो समर्थ थे उनका संघ है। जो पेरियार साहब थे वो समर्थ थे उनका संघ है। मैं भी समण हूँ। और यहाँ जो 323 लोग हैं, अगर इनमें कोई बम्मण नहीं है तो ये सारे सारे समण हैं। ये बम्मण का संघ नहीं है, उसके लिए जरा सॉरी, क्योंकि ये समणों का ही है, तो समणों की बात इसमें करनी है। भेदभाव किसी से है नहीं, मगर उनके पास तो बहुत कुछ है, तो उसमें हमें जाना नहीं, उसकी बात भी नहीं करनी है। इसलिए जुड़ना है और जोड़ना है और जल्दी जुड़ना है अगर फायदा चाहिए, क्योंकि जुड़ने का फायदा तब है, इस मधुमक्खी के छत्ते का फायदा जब है जब जंगल में आग ना लगे। अगर आग लगी जंगल में तो ये सारे छत्ते जल जाएंगे और शहद भी जल जाएगा। और उस आग का नाम है संविधान। जब तक संविधान सुरक्षित है तब तक जंगल सुरक्षित है। अगर कहीं संविधान में कुछ गड़बड़ हो गई तो जंगल में आग लग जाएगी। भाई संविधान के रहते रहते बचा लो इसको, संविधान के रहते रहते अपने छत्ते ठीक ठाक कर लो। संविधान अगर कहीं टेढ़ा मेढ़ा हो गया तो फिर आपको बचाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। फिर वही करना पड़ेगा, अंग्रेजों ऐसा करो, स्वदेशी आंदोलन, फलाना, जेल भरो, ये करो वो करो, वो बड़ा मुश्किल काम है, उसमें मत पड़ना। इसलिए इकट्ठे हो जाना और मधुमक्खी की छत्ते की जगह पहले अपने घर के पास इकट्ठे हो, और बाहर तो हम इकट्ठे हो ही रहे हैं। इसलिए जिद है हमारी जुड़ने की। जुड़ेंगे, जीतेंगे, मधुमक्खी की छत्ते की तरह जुड़ेंगे और मधुमक्खी की तरह ही शहद खाएंगे। ये हमारी जिद है और हम ऐसा ही करेंगे और खूब शहद खाएंगे और खूब सेहत बनाएंगे। धन्यवाद।
साधु साधु साधु।
साधु साधु।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi Sangham शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।